यह दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सिलेटर थियोरी की जिसको कि हम प्रिंसिपल ऑफ एक्सिलेशन ऑफ डेरिवेटी डिमांड भी कहते हैं तो यह थियोरी हमें बताती है कि अगर मान लीजिए कि हम अपना जो कंजम्शन उसको बढ़ाते हैं तो हमारा प्राइबिट इन्वेश्ट्मेंट काई टाइम ज्यादा बढ़ेगा यासे मान लीजिए कि अगर हम कंजम्शन को 100 रुपी से बढ़ाते हैं इन्वेश्ट्मेंट 500 रुपी से बढ़ेगा इस वने जो हमारा एक्सिलेटर होगा वह 5 होगा यानि कि the accelerator show the effect of change in consumption on private investment यानि कि consumption का private investment पे क्या असर पड़ा यह theory हमें accelerator की theory हमें बताती है तो अगर हम बात करें इसके basic introduction की इसके historical background की तो 1903 में सबसे पहले Thomas Nickstone ने सबसे पहले इस consumption और investment की बीच relation stabilize किया बाद में इस theory को अलबर्ट अलपालियों ने आगे बढ़ाया गिटेल में उसको analysis किया लेकिन इसको सबसे पहले जो नाम दिया accelerator theory वो था Clark ने उन्होंने accelerator theory को 1923 में develop किया उनकी जो book थी उसका नाम था studies in the economic overhead cost इस book में उन्होंने इस theory को explain किया और बाद में जो error है उन्होंने इसको बहुत ज्यादा popularize किया और साथ ही साथ अपने business cycle में इसका यूज किया उनका यह मानना था कि accelerator is the responsible for business cycle उन्होंनका मानना था कि जो business cycle है यानि कि recession और boom जो बाद बार आते रहते हैं वो accelerator की वज़े से ही आते हैं तो जब हम business cycle theory पढ़ेंगे तो उसमें accelerator का use होगा आप इस लिए इस topic को भी ज्यान से समझेगा तो अगर हम आगे बात करें सबसे पहले accelerator की तो सबसे पहले हम basic concept समझेटर क्या है उसने पहले मैं आपको बदा देता हूँ कि accelerator के उपर हमने तीन वीडियो बनाई हुई है पहली वीडियो में हम basic accelerator का meaning समझ रहें दूसरी वीडियो में हम इसका process समझेंगे किस तरीके से accelerator का करता है और तीस दिये वीडियो में हम समझेंगे कि accelerator की जो theory है वह केंजियन थियोरी जो है multiplier वाली उससे किस तरीके से अलग है तो सबसे पहले मैं आपको बता दू basic basic तरीके से बता देता हूं कि कि किसी भी business में जो accelerator है उसकी जो demand है वो दो वज़े से होती है मतला accelerator जो है वो government करती है autonomous investment, autonomous investment जो है वो accelerator को influence नहीं करता क्योंकि वो consumption को बढ़ाने के लिए नहीं किया जाता है वो तो government द्वारा किया जाता है ठीक है बिना किसी objective of the profit profit के या profit के और वो income से related नहीं होता तो जो induced income में है वो income से related होता है और उसका diagram इस तरीके से बनता है इसका मतलब जैस ऐसे हमारी income बढ़ती है वैसे वैसे investment भी बढ़ जाएगा ठीक है तो यह आपको induced investment समझ में आ गया होगा उसके बाद मैं आपको एक example से समझाता हूँ दीखें मान लीजिए कि आपके पास में 100 machine हैं और यह machine की 10 year का एक time period है जिसके बाद यह machine automatically खतम हो जाएगी इसका मतलब है कि अगर आपके पास 100 machine हैं तो आपको 10 machine का replace करना पड़ेगा every year replace करना पड़ेगा ठीक है replace करना पड़ेगा इसका मतलब यह हुआ कि आप जो machine की demand करते हो जो capital goods की demand करते हो वो किसलिए करते हो for the replacement क्योंकि आपको पता है कि हर साल 10 machine है replace होंगी तो अगर हम यह मान ले कि consumption अ एक machine से आप 100 ही shirt बनाते हों तो चलिए मान लेते हैं 100 आपने shirt बनाई तो आपकी जो demand है वो 10,000 आ गई तो यहां पर आपको यह समझना है कि आपके demand 10,000 है तो आपको 10 machine replace करना पड़ेगी अब suppose कीजिए कि अगर आपकी demand बढ़ जाती है 11,000 हो जाती है इसका मतलब क्या पड़ेगी क्योंकि आपकी एक machine 160 बनाती है इसलिए 11,000 में आपकी कितनी demand new create हुई 1,000 new create हुई new demand आई तो new demand के लिए आपको कितनी machine चाहिए 10 machine और चाहिए यहां पर वो कहना चाहरा है कि accelerator हमें क्या बता रहा है accelerator is related to the induced investment ठीक है तो यहां पर induced investment है जो investment induced है क्योंकि जो नई demand आई है आप देख पा रहे है पहले demand कितनी थी चलिए मैं यहां लिख देता हूं simple तरीके से पहले जो demand थी वो कितनी थी पहले demand थी 10,000 ठीक है अब new demand कितनी आ गई है new demand कितनी होगे new demand 11,000 तो नई demand कितनी है यह 1000 अब इस 1000 को पूरा करने के लिए क्योंकि एक machine बना रही है तो 1000 के लिए आपको 10 machine चाहिए होगी तो यह 10 machine क्यों चाहिए आपको new demand को पूरा करने के लिए ठीक है और यह 10 machine क्यों चाहिए आपको replace करने के लिए तो इसका मतलब य यह हुआ कि आपकी जो डिमांड आपकी जो रिप्लेस्मेंट है यानि कि आपकी जो investment है आप देखिए 10 से 20 हो गया इसका मतलब 100% बढ़ गया ठिक है 10 से 20 हो गया 10 से 20 हो गया 100% बढ़ गया जबकि आपकी जो demand है वो कितनी बड़ी demand बड़ी केवल 10% तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि केवल 10% demand बढ़ने से आपकी जो investment है वो कितना बढ़ गया 10%, 100% बढ़ गया, इसका मतलब क्या हुआ, कि 100% upon 10% equal to 10, तो यहाँ पर आपका जो accelerator है, वो 10 time है, तो इस theory को हम आगे समझेंगे, हम आपको एक table के तुरूप पूरा का पूरा समझाएंगे अगले वीडियो में, तो accelerator का अंसर्प आप समझ लिए accelerator क्या कहना चाहरा है, accelerator theory कहती है कि जो demand होती है capital roots की, वो दो वज़ें से होती है, एक तो replacement cost के लिए, यानि कि नई पुरानी मसीनों को आपको replace करना है, उसके लिए, और डूसरी जो demand create करने के लिए, तो जो ultimately जो demand create होगी, मतलब ultimately जो investment होगा, जो consumption के मुखाबले कहीं जादा होगा, तो वो हमारा accelerator है, इस पूरी की पूरी थियोरिय में हमने जो assumption नहीं है, वो क्या लिए है, वो भी आप समझ लीजिए, there is no access capacity, इसका मतलब है कि जो machine है, वो staunchard बना रही है, किसी भी तरीकी के access capacity का हमने use, नहीं बचा होगा है, यानि किसी भी तरीकी capacity नहीं ह जाता हूँ, capital output ratio क्या है, माल लेजिए, आपका capital formation का ratio है 10%, मलब आपका economy में 20% capital formation का ratio है, और GDP जो growth आ रही है, वो भारी है 5%, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि आपने 20% का investment करके 5% को GDP growth किया, इसका मतलब आपका capital output ratio 4 is to 1 हो जाएगा, तो यह होता है capital output ratio, तो यहाँ पर भी यही बताया जा रहा है, कि जो capital output ratio है, वो constant रहता है, supply of factor is perfectly last, यानि कि जितनी चाहिए आपको machine है, machine में available होने में को issue नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, credit for the production is easily available, मनला अगर किसी को उधार चाहिए, तो उधार भी मिल जाएगा, और increase in the income, increase the investment initially, instantly, मतलब तुरं अगली वीडियो में हम इसके बारे में हम detail में समझेंगे, जिसमें हम आपको पूरा का पूरा concept बताएंगी, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम net का syllabus पूरा का पूरा त्यार करा रहे हैं बच्चों के लिए, जिसमें हमने micro economist में लवक 250 के round video बना ली है, और macro म में भी हमारी अभी तक यानि इस वीडियो के साथ हमारी लवक 170 वीडियो complete हो चुकी है, तो हम काफी speedly अपना syllabus कवर करा रहे हैं, तो यह कुछ वीडियो उनमें से private वीडियो हैं, अप playlist में जाके देखी, आपको काफी सारी वीडियो देखेंगी, कुछ वीडियो आपको private भी दिखेंगी, तो अगर आपको private वीडियो देखना है, तो आप मुस्से contact कर सकते हैं, मेरा number आपको मिल जाएगा आपको वीडियो के starting में, तो इस वीडियो में इतना ही, thank you.